Hi guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 13th of December 2020. तो आज है तारीख 13 दिसंबर 2020 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये the Hindu complete newspaper चाहिए तो आपको करना क्या है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education के नाम से एक चैनल दिखेगा इस तरीके से। सिंपल सा है, यहाँ पर क्लिक करना और नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन कर लेना। बाय चांस ये चैनल नहीं मिलता है तो उसके लिए भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है। अगर आपको ये चैनल नहीं मिलेगा ऐसे तो आप सिंपल सा उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करो और जाकर इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहाँ पर डेली बेसिस पे The Hindu newspaper तो मिलता ही है, साथ में उसके बैकग्राउंड एनालिसिस काफ़ी सारे Currentaffairs होते हैं जिनका एक बैकग्राउंड एनालिसिस की ज़रूरत होती है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाती हैं। ओके, नाउ बढ़ते हैं आगे। और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आप कोई भी Video की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। तो फिर आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह एक मैप का क्वेश्चन लेंगे। तो आज जो मैप का क्वेश्चन लेने वाले हैं वो उज़्बेकिस्तान। उज़्बेकिस्तान के साथ अभी यहाँ पर बातचीत करी है इंडिया ने, किस चीज़ को लेकर, टेररिज्म को लेकर, कि कैसे टेररिज्म को टैकल करा जाए। दोनों ही ये कंट्रीज़ टेररिज्म के अगेंस्ट रहती हैं, तो उसी की वजह से ये कल न्यूज़ में थी। तो इसको देखना है जाकर मैप के अंदर कि उज़्बेकिस्तान कहाँ पर है, इसकी एग्जैक्ट लोकेशन कौन सी है और कौन-कौन सी कंट्रीज़ जो हैं उज़्बेकिस्तान से बॉर्डर टच करती हैं। उन कंट्रीज़ का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, जिससे मुझे मालूम चलेगा हाँ आपने इसको मैप में देखा है। मैपिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर मैपिंग से बहुत सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर होती हैं, लोकेशंस काफ़ी ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर होती हैं। तो करना क्या है, मैप में जाकर देखना, फिर उसके बाद यहाँ पर आके कॉमेंट में टाइप करना, जिससे आपको याद रहने वाला है लंबे समय तक। ना बढ़ेंगे आगे। जैसे कि आज संडे है, संडे में एडिटोरियल्स नहीं आते हैं। संडे में एक पेपर आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो है साइंस एंड टेक का। साइंस एंड टेक हम लोग संडे के न्यूज़पेपर से कवर करते हैं। दूसरा चीज़ फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस जो आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो संडे में ये सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है साइंस और टेक के पेपर पर, पेज नंबर शायद 11 या 12 है वो। तो चलो वहाँ पर चलते हैं हम लोग उसको डिस्कस करने। तो ये है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पेपर पेज नंबर 11 के ऊपर। यहाँ पर बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए, हमें डिस्कस करने हैं। और उसके बाद इस पेज के बाद संडे में एक और पेज आता है, वो है फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस का। तो इसमें काफ़ी सारे इश्यूज चल रहे हैं जो कि पिछले हफ्ते हम लोगों ने देखे थे। इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन को लेकर ई यू ए, ठीक है, ये कौन सा अप्रूवल होता है, अभी कौन सी वैक्सीन को ये अप्रूवल दिया गया है, ठीक है, इसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ अभी फेसबुक के साथ यहाँ पर क्या लफड़ा चल रहा है, फेसबुक को यहाँ पर जो है इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप को अलग हटाना पड़ सकता है, ऐसी कुछ सिचुएशन है। ये क्यों हो रहा है इसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जो है रोहिंग्या क्राइसिस और जो रोहिंग्या कम्युनिटी है उसको भशन चार पर सेंड करा जा रहा है, भशन चार पर शिफ्ट करा जा रहा है। ये भशन चार क्या है, एक आइलैंड है। ये सब रोहिंग्या क्राइसिस को थोड़ा बहुत देखेंगे। उसके बाद न्यू पार्लियामेंट की बात जिक्र करा गया है, न्यू पार्लियामेंट का क्या कैपेसिटी है, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है और यहाँ पर किस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर इसका डेवलप होगा और कौन-कौन से हाउसेस हैं, कितनी कितनी उनमें सीटिंग कैपेसिटी रहने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पर ये इसके बारे में आप वाकिफ़ भी होंगे कि जो माउंट एवरेस्ट है उसकी हाइट दोबारा मेजर करी गई है किसके द्वारा, चाइना और नेपाल के, अ, नेपाल के द्वारा, दोनों को मिलकर ने साथ में इन दोनों ने इसकी हाइट रिमेजर करी है और जो हाइट है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हो गई है इस बार। ओके, इसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर एक सेक्रेटरी यहाँ पे आप कह सकते हो कि जो बाइडन के अंडर में नए जनरल सेक्रेटरी बने हैं वो कौन हैं, उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये सारे। और यहाँ पे आते हैं साइंस एंड टेक के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। तो यहाँ से शुरू करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल ये वाला आता है किस चीज़ के बारे में, इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन के बारे में, कि जो वैक्सीन्स हैं वो इमरजेंसी ऑथराइजेशन के साथ हम लोग पॉपुलेशन लेवल पर यूज़ कर सकते हैं उसको। तो काफ़ी सारे यहाँ पर डॉक्टर्स की सलाह ली गई है, बहुत सारे वायरोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, बहुत अच्छे अच्छे लेवल पे बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, इन सब के द्वारा यहाँ पर काफ़ी सारे रिकमेंडेशन रिकमेंडेशंस लिए गए हैं, उसके बेसिस पे इस आर्टिकल को लिखा गया है। नाउ सबसे पहले हम लोग बात करें फाइज़र की एमआरएनए वैक्सीन जो है उसको अप्रूव करा गया इमरजेंसी यूज़ में। ठीक है, देखो ईयूए कौन सा यू, पहले मैं यहाँ पे ये समझा देता हूँ, ये ईयूए ये अप्रूवल कौन सा है। इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन ये एक अप्रूवल है जो कि वैक्सीन को दिया जाता है after the first three clinical trials, यानी कि कोई भी वैक्सीन होती है अगर उसे मार्केट में उतारना है तो सबसे पहले क्या होना है, उसके पहले तीन क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं। ठीक है, तीन क्लिनिकल ट्रायल्स के बाद यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रायल होता है, वो है ये इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन का। उसके बाद हम लोग पब्लिक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहली कंट्री कौन सी थी जिसने यहाँ पर ये काम स्टार्ट कर दिया है, वो बना यूके। ठीक है, यूके ने सबसे पहले यहाँ पर वैक्सीन दिया और एक पर्सनैलिटी जिनका नाम मैंने आपको बताया भी था, मार्गरेट कीनन का, उनको यहाँ पे सबसे पहले वैक्सीन दी गई, नाइन्टी ईयर्स ओल्ड थी वो। ठीक है, तो यहाँ पे यूके के अंदर इस वैक्सीन को ये इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन का अप्रूवल मिल चुका है, बहरीन के अंदर मिल चुका है, कनाडा, मैक्सिको, यूएस के अंदर यहाँ पर ये वैक्सीन्स अप्रूव हो चुकी हैं। लेकिन इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो इंडिया में अभी थोड़ा सा होल्ड कर दिया गया है किस चीज़ को लेकर, इस अप्रूवल को, कि पहले हम लोग थोड़ा और डेटा देखेंगे, और ज़्यादा चेक करेंगे, उस पर और ज़्यादा रिसर्च करी जाएगी कि वैक्सीन जो है वो कितनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, ठीक है। उसके हिसाब से हम लोग काम करेंगे और अगर यहाँ पर का, काफ़ी सारी सेफ्टी और एफिकेसी के बेसिस के ऊपर हम लोग उस वैक्सीन को इमरजेंसी यूज़ अप्रूवल देने वाले हैं, ठीक है। अभी उसके ऊपर हमने होल्ड कर दिया है, तो हमारे पास जो भी वैक्सीन्स हैं हम लोग उसके अप्रूवल के अभी आगे बढ़ रहे हैं और वो जो अप्रूवल है ई यू ए का वो आने वाले टाइम पर हम लोग देंगे, बट उससे पहले हम लोग कुछ और चीज़ों के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं कि और जो वैक्सीन है वो कितनी इफेक्टिव रहने वाली है और कितनी सेफली काम करेगी। ओके ना उसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें, अब यहाँ पर इसी के साथ एक क्वेश्चन भी उठता है, एलिजिबिलिटी क्वेश्चन, ये कि अगर वैक्सीन आ भी जाती है तो वो किस किस कौन कौन एलिजिबल होता है उस वैक्सीन को इनटेक करने के लिए। तो बहुत सारे हम प्रायोरिटी के ऊपर रख रहे हैं, हेल्थ वर्कर्स रख रहे हैं और जो हमारे काफ़ी ज़्यादा एजड पर्सन हैं उनको हम लोग प्रायोरिटी के ऊपर रख रहे हैं, उनको सबसे पहले यहाँ पर इन वैक्सीन्स को दिया जाएगा। नाउ अगर हम बात करें, ये जो चेन है सबसे मेन काम है हमें इस चेन को ब्रेक कर सकें, ठीक है, इस कोरोना की चेन को हम लोग ब्रेक कर पाएँ, सबसे मेन काम है हमारा। नाउ अगर बात करें यहाँ पर तो काफ़ी सारे डॉक्टर्स ने यहाँ पर बोला है, रिकमेंड किया है कि जब when is safety testing enough, जो डेटा है वैक्सीन्स का वो काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी और उसके ऊपर, अ, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च इतनी ज़्यादा कर ली जाए कि वो आने वाले टाइम पर उसका कोई नुकसान ना हो, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें इस तरीके से होती हैं कि वैक्सीन्स जो है उनके ऊपर इतनी ज़्यादा रिसर्चेस नहीं करी जाती हैं और फिर उसके बाद जो है वो मार्केट में आने के बाद काफ़ी लोगों के लिए ख़तरनाक हो सकती है, काफ़ी लोगों के लिए डेंजरस हो सकती है। तो उस चीज़ को टैकल आउट करने के लिए यहाँ पर ये सारे अप्रूवल होते हैं, क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं कि क्या कर सकें हम लोग, बहुत सारे, अ, जो है इसके ऊपर रिसर्चेस हो जाएँ, स्टडीज़ हो जाएँ, जिसकी वजह से आने वाले टाइम पर कोई ऐसी परेशानी ना हो, कोई इसका साइड इफेक्ट ना देखने को मिले हम लोगों को। ओके, देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है, mass vaccination with any vaccine for which only partial data is available is unethical. यानी कि कोई भी वैक्सीन ऐसी हो जिसका डेटा हमारे पास बहुत कम डेटा हो, हम लोगों को उसके बारे में ज़्यादा जानकारी हो नहीं कि कितना रिजल्ट उसका सही है, कितनी इफेक्टिव वो वैक्सीन है, then उसके बाद उससे नुकसान ही होगा और आने वाले टाइम में उससे हम लोग ढेर सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यही बात कही गई डॉक्टर्स के द्वारा, ओके, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया ना। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को यहाँ पर ये वाला नज़र आएगा। यहाँ पर बेसिकली क्या बात हो रही है, एक प्लेटफॉर्म को डेवलप करा गया है इस तरीके से कि जो ट्यूबरक्लोसिस होता है, टीबी जिसे हम लोग कहते हैं, बेसिकली जो टीबी होता है इसको आप डायग्नोस किस तरीके से करते थे अभी तक, डायग्नोस जो टीबी को करा जाता था वो स्पुटम के द्वारा, ठीक है, इस S P U T U M sputum के द्वारा जो है अभी तक हम लोग इस टीबी को डायग्नोस करते थे, इसका पता लगाते थे, बट अब यहाँ पर हम लोग यूरिन सैंपल्स के थ्रू करने लगेंगे। ऐसा यहाँ पे नई स्टडीज़, नई रिसर्च हुई है, तो क्या है वो इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डायग्नोस करना टीबी को यूजुअली वो पहले हम लोग स्पटम के थ्रू करते थे। स्पटम यानी आप कह सकते हो एक मिक्सचर होता है सलाइवा का, ठीक है, सलाइवा का या फिर आपके कफ का जो है पूरी तरह से मिक्सचर होता है, इसके थ्रू हम लोग टीबी का, टीबी को, ट्यूबरक्लोसिस को डायग्नोस करते थे। बट अब यहाँ पर कुछ नई नई चीज़ें हुई हैं और यहाँ पर बहुत सारी स्टडीज़ हुई हैं। आईआईटी मद्रास के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने डेवलप करा है एक पॉइंट ऑफ केयर प्लेटफॉर्म, एक प्लेटफॉर्म डेवलप कर दिया है for early stage TB screening और डिटेक्शन, यानी जिसको भी किसी भी पर्सन को ये अगर डिजीज़ होगी तो उसकी जो स्क्रीनिंग डिटेक्शन होगी वो यूरिन सैंपल्स के थ्रू हो जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पर ये इन रिसर्चर्स इन रिसर्चर्स ने काम किया और जो ये रिसर्चर्स है ये इन्होंने पब्लिश करा है एक जर्नल बायोसेंसर और बायोइलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से एक जर्नल आता है, उसके अंदर इनके द्वारा ये सारी चीज़ें पब्लिश करी गई हैं। ओके, नाउ उसके बाद तो बेसिकली यहाँ पर बात हुई कि जो टीबी है अभी तक स्पुटम के थ्रू इसको डायग्नोस करा जा सकता जा सकता था, डिटेक्ट करा जा सकता था, लेकिन अब एक नया आप कह सकते हो रिसर्चर्स ने एक नया डेवलप कर रखा है, एक नया प्लेटफॉर्म डेवलप कर लिया है जिसमें यूरिन सैंपल्स के थ्रू यहाँ पर इसको डायग्नोस करा जाएगा। बट यूरिन के अंदर क्या चीज़ देखी जाएगी, ग्लाइको ग्लाइकोलिपिड लिप्योरे बाइनोमेनन को यहाँ पर चेक करा जाएगा। एंड इंटीग्रल कंपोनेंट है ये सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन का। एक यहाँ पे आप लोगों को ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस दिखेगा जिसके थ्रू ये डिजीज़ होती है। लेकिन एग्जैक्टली इसमें होता क्या है, जो लैम है, जो मैंने आपको नाम बताया लैम यानी कि ग्लाइकोलिपिड लिपोएरिया बोनामन, तो यहाँ पे जो ये लैम है ये रिलीज होता है into the blood stream during an active infection and passed out in the urine. ठीक है, जब यहाँ पे ब्लड स्ट्रीम में ये पूरी तरह से रिलीज़ हो जाता है और एक जो है आपके यूरिन के थ्रू उसकी इसको ये जो है पास होता है, फिर उसके बाद इस चीज़ को यहाँ पे डिटेक्ट करा जाता है और यहाँ पर एक काम करता है ये डायग्नोसिस की तरह, और इसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, टीबी को डायग्नोस कर सकते हैं, पूरी तरह से डिटेक्ट कर सकते हैं। ओके, नाउ उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर एक आर्टिकल नज़र आएगा, थर्ड आर्टिकल है इस पेज का, यह है how epigenetics alters inherited genetics message. Basically यहाँ पर है क्या, यहाँ पर देखो होता क्या है, जो एजिंग पीपल होते हैं, यानी कि जैसे जैसे एज बढ़ती रहती है वैसे ही वैसे जो आ, आपका रेटिनी का रेटिनी का जो प्रोग्रेसिवनेस होता है वो भी कम होता रहता है, यानी कि हम लोग को दिखाई कम देने लगता है। ठीक है, विजन जो है वो लो होने लगता है। जैसे जैसे एज बढ़ती रहेगी विजन लो होता रहेगा। तो उसके लिए यहाँ पर एक नया चीज़ लेकर आया गया जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें रिकवर करी जाएंगी। एक यहाँ पर reprogramming to recover youth full epigenetic information restore vision, यानी कि जो भी एजिंग पीपल हैं जिनकी भी एज बढ़ रही है उनके विजन को, ठीक है, कैसे रिस्टोर करा जाए, क्योंकि उनकी देखने की शक्ति कम होती रहती है, तो उसको वापस कैसे रिस्टोर करा जाए। तो जो हमारे जीन्स होते हैं खासकर डीएनए, इनके अंदर चेंजेस करे जाएंगे। Lu and co authors Co-authors point that a proposed cause of aging is the accumulation of epigenetic noise that disrupts gene expression patterns, leading to changes in inherent DNA function. Basically यहाँ पे क्या बात है कि ये होता क्यों है, बेसिकली इसके पीछे का कारण क्या है? कारण है इसके पीछे का ये डीएनए, ये जो हमारे जीन्स होते हैं इसके अंदर काफ़ी सारे डिसरप्शंस देखे जाते हैं, काफ़ी सारे चेंजेस देखे जाते हैं। जैसे जैसे जो एज है वो आगे बढ़ती रहती है वैसे वैसे यहाँ पर जीन्स के अंदर भी डिसरप्शंस देखे जाते हैं। तो उसके थ्रू यहाँ पर आगे बढ़ने को खासकर यहाँ पे ध्यान दिया जाता है और फिर उसी चीज़ को यहाँ पर बोला गया है। उसी की वजह से ये जो एज होती है, एज जैसे बढ़ती रहती है उसी वजह से लोगों की जो आईसाइट है वो वीक होती रहती है। नाउ अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये सही कैसे होगा, ठीक है, जैसे कि डीएनए के अंदर चेंजेस देखे जाएंगे तो उसकी वजह से आईसाइट वीक होगी, तो उसके लिए एक सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं जिसके बारे में इसमें जिक्र करा गया है, वो है सॉल्यूशन एपिजेनेटिक्स। अब ये इस एपिजेनेटिक्स के थ्रू क्या होगा, डीएनए का स्ट्रक्चर ही चेंज कर देंगे, डीएनए को मॉडिफाई करा जाएगा, डीएनए को जो हमारे जीन्स हैं उनको मॉडिफाई करा जाएगा, उसका जो स्ट्रक्चर है उसके उसको उसमें बदलाव करा जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी कुछ हेल्प मिलने वाली है और जिसकी वजह से यहाँ पर जो आईसाइट है वो किसी एजड पर्सन की एज it is रहने वाली है जैसे पहले थी। क्योंकि क्या होता है कि डीएनए में डिसरप्शंस होंगे, डीएनए में चेंजेस होंगे, उसकी वजह से आईसाइट वीक होगी। लेकिन अगर हम इसके अंदर वापस से उसके स्ट्रक्चर में चेंज करने के बाद उसको मॉडिफाई कर दें, ठीक है, तो फिर वो आईसाइट वीक होने का खतरा कम हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस आर्टिकल के अंदर में है। नाउ जो लास्ट आर्टिकल है वो यहाँ पर एक चीज़ है, एक इम्पॉर्टेंट है, क्या यहाँ पर जो हमारे फिंगरप्रिंट्स हैं वो किस काम के हैं, what is the use of fingerprints of our body. यहाँ पे हमारी जो बॉडी के अंदर फिंगरप्रिंट्स होते हैं उनका क्या इस्तेमाल है, उंगलियों में जो फिंगरप्रिंट्स हैं क्या इस्तेमाल करते हैं हम लोग उसका। तो बेसिकली यहाँ पे एक सीधा सा जवाब दिया गया, उसका इस्तेमाल होता है ग्रिप के लिए, आप लोगों को मालूम होगा। और ये भी याद रखना जो हमारे फिंग हाँ, पाम होते हैं, हमारे हैंड होते हैं, वहाँ पे स्वेट ग्लैंड्स भी बहुत ज़्यादा हाई होती है, आप स्वेटिंग वगैरह भी बहुत लोगों को ज़्यादा हो जाती है, है ना, काफ़ी हद तक ज़्यादा ही होती है। तो अगर हम बात करें तो वहाँ पे उसके लिए ग्रिप बनाई गई है, ठीक है, स्वेट होती है लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर अगर स्वेट होगा तो कोई चीज़ हम पकड़ेंगे तो वो फिसल नहीं जाएगी हाथ से ना। उसको देखने के लिए एक हमारे हाथ में जो फिंगर, फिंगर प्रिंट्स हैं वो ग्रिप का काम करती है। जो रिजेस हैं ऐसे करके लाइनें वगैरह होती हैं हमारी फिंगर्स में इस तरीके से, ठीक है, तो वो सब क्या है, वो एक ग्रिप की तरह काम करती है और किसी भी चीज़ को होल्ड करने के लिए वही एक बेनिफिट मिलता है उससे, वरना वो चीज़ स्लिप हो जाएगी अगर हमारे हाथ में ये ग्रिप ना हो तो, ठीक है। ये जो रिजेस हैं, ये फिंगरप्रिंट हैं, ये एक ग्रिप की तरह इस्तेमाल करी जाती हैं, इसके अंदर ये बोला गया है। तो आज के जो हमारे साइंस एंड टेक के तीन चार आर्टिकल्स थे, सबसे पहला इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन, बस याद रखना ये क्या है, ये एक अप्रूवल है जो कि पिछले तीन क्लिनिकल ट्रायल्स, यानी कि स्टार्टिंग के तीन क्लिनिकल ट्रायल्स के बाद जो है ये अप्रूवल लिया जाता है, ताकि जो है वैक्सीन को एक आप कह सकते हो एक इफेक्टिव वैक्सीन कहकर मार्केट में दिया जा सके। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर बोला गया जो टीबी के लिए हम लोग एक सैंपल का इस्तेमाल करते थे वो था अभी तक का स्पटम, जो कि क्या होता है, जो कि सलाइवा और कफ का मिक्सचर होता है। बट अब यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, यूरिन सैंपल का इस्तेमाल करने वाले हैं। ना उसके बाद यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर डिस्कस करा गया जो भी ओल्ड एज पर्सन होते हैं, जैसे जैसे एज बढ़ती रहती है वैसे वैसे आई साइट, आँखों की शक्ति जो है वो कम होती रहती है, तो उसको रिस्टोर करने के लिए, उसको वापस से वैसे ही करने के लिए, आई साइट को वापस से स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक नया सिस्टम आ चुका है एपिजेनेटिक्स, जिसके थ्रू क्या करेंगे, जो हमारे जीन्स होंगे डीएनए, हम उसको ही मॉडिफाई करेंगे। उसको मॉडिफाई करने के बाद जो है उस जो आप कह सकते हो विजन की शक्ति है उसको वापस हम लोग रिस्टोर कर पाएंगे। और ना उसके बाद यहाँ पर ये वाला आर्टिकल फिंगरप्रिंट का यूज़ करा गया, हमने ये सारे आर्टिकल रिवाइज कर लिए हैं, अब इसको भी देख लेते हैं फिंगरप्रिंट का क्या यूज़ है बेसिकली। तो फिंगर, हमारे फिंगर में जो रिजेस बने हैं वो एक ग्रिप का तरह काम करता है, जो फिंगरप्रिंट्स हैं हमारे वो ग्रिप की तरह काम करते हैं। किसी भी चीज़ को जो हम होल्ड कर पाते हैं, पकड़ पाते हैं, वो सब और किसी किसी चीज़ की वजह से, वो सिर्फ और सिर्फ ग्रिप की वजह से, जो ये फिंगरप्रिंट्स हैं उनकी वजह से। ओके ना उसके बाद आते हैं पेज नंबर ट्वेल्व के ऊपर, फ्रीक्वेंट आस्क्ड क्वेश्चंस के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पर अगेन वही आर्टिकल दिखेगा, emergency use of COVID nineteen vaccine के बारे में। वो इमरजेंसी यूज़ ऑथराइजेशन क्या है मैंने आपको बता दिया है, वो फेस वन टू थ्री जो होते हैं उसके बाद का जो एक अप्रूवल होता है वो हमारा E U A, that is emergency use authorization का अप्रूवल होता है। और इंडिया में क्या प्रोसेस है, और इंडिया में अभी देखोगे आप लोग वैक्सीन जो है वो ये अप्रूवल नहीं ले पाई है, क्यों? क्योंकि डीसीजीआई ने डीसीजीआई ने उस पर होल्ड लगा दिया, अभी रोक दिया, बोला गया कि जो वैक्सीन है उसके ऊपर और ज़्यादा स्टडीज़ करी जाएंगी और रिसर्च करी जाएगी, then उसके बाद ही हम लोग कुछ स्टेप उठाएंगे। रिसर्चेस रिसर्च करने के बाद देखेंगे कि वैक्सीन कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है, उसके बाद हम लोग अप्रूवल देंगे। इस आर्टिकल के अंदर वही बातें बातें बोली गई हैं और कुछ ज़्यादा है नहीं, ज़्यादा चीज़ों के ऊपर फोकस करना नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर आपके पढ़ने लायक बिल्कुल भी नहीं है। ना उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये न्यूज़ में क्यों है आप लोगों को मालूम होगा, कल मैंने डिस्कस किया था फेसबुक के बारे में कि जो फेसबुक है उसके ऊपर एक्विजिशंस लग रहे हैं, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं किस चीज़ के, कि जो पहली बात तो उस पर यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, फेसबुक से ये बोला जा रहा है, अभी आप लोगों को मालूम होगा इंस्टा और व्हाट्सएप दोनों ही फेसबुक के पार्ट हैं, तो उससे ये बोला जा रहा है इंस्टा और व्हाट्सएप को अलग कर दे फेसबुक, यानी फेसबुक अपना पार्ट नहीं बनाएगा इसे, इन दोनों को अलग करेगा, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बोला गया इससे। बट यहाँ पे बोला क्यों गया, देखोगे कि ये इसके ऊपर एक इल्ज़ाम रखा गया मोनोपोली का। बेसिकली बोला यह जा रहा है कि जो फेसबुक है वो एक मोनोपोली क्रिएट कर रहा है, इससे मतलब फेसबुक के रिगार्डिंग कोई और ऐप वगैरह जो है वो कंपटीशन में नहीं आ पा रहा, ठीक है। इतनी ज़्यादा इसने मोनोपोली क्रिएट कर ली है, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, ये तीन चीज़ें तो मेन है आज के टाइम पर, ठीक है। तो इन तीनों चीज़ों ने मिलकर एक मोनोपोली क्रिएट कर रखी है। अब यहाँ पे कोई कंपटीशन नहीं कर पाएगा, कोई भी कोई दूसरा ऐप वगैरह कोई कंपटीशन नहीं कर पाएगा। तो यही सारी चीज़ें द्वारा बोल, बोल, यही सारी चीज़ें बोलने के बोली गई। और फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया इनसे कि जो फेसबुक है उससे इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप को अलग करा जाए, ठीक है। अभी आपको मालूम होगा ऐसा ही केस अभी रिसेंटली हुआ था किस चीज़ के ऊपर, गूगल के ऊपर। गूगल से बोला गया था कि वो वो भी एक मोनोपोली क्रिएट कर रहा है बाकी सारे जो ऐप, क्योंकि उसने क्या बोला था, जो फ़ोन में है, फ़ोन में सबसे ऊपर गूगल दिया जा रहा है, ठीक है। तो इसका ये फ़ोन में सबसे ऊपर गूगल क्यों दिया जा रहा है, क्यों यहाँ पे एक मोनोपोली क्रिएट करा कराई जा रही है गूगल की, ऐसा यहाँ पे बोला गया था। अमेरिका के एलिगेशंस लगाए गए थे और वैसे ही एज it is दोबारा एलिगेशंस लगाए गए हैं फेसबुक के ऊपर। और फेसबुक से बोला जा रहा है कि ये क्या करे, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम को अलग कर दें क्योंकि एक मोनोपोली क्रिएट हो रहा है। तो काफ़ी सारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो नहीं मार्केट में उतर पा रहे हैं, ठीक है, इनमें कंपटीशन क्रिएट नहीं हो पा रहा है। एक अकेला यही ऐप काफ़ी सालों से चलता हुआ आ रहा है और आने वाले टाइम में भी ऐसा नज़र आ रहा है कि यही ऐप्स जो है लीड करने वाले हैं और चलने वाले हैं। ओके, तो उसको देखते हुए यहाँ पे ये सारी चीज़ें बोली गई थी। नाउ अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, उसके बाद एक आर्टिकल ये वाला है, यहाँ पर डिस्कस करेंगे, shifting the Rohingya to Bhasan Char. देखो जो रोहिंग्या है, रोहिंग्या कम्युनिटी है, रोहिंग्या क्राइसिस हुआ था आपको मालूम होगा कहाँ हुआ था, अभी मैं आपको डिस्कस करूंगा इसके बारे में। जो रोहिंग्या है, रोहिंग्या कम्युनिटी, उसको भाषण चार में शिफ्ट कर रहा है, करा जा रहा है। अब यहाँ पर डिस्कस करेंगे डिटेल में काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। यह है बांग्लादेश, ठीक है, यह है बांग्लादेश, यह है म्यांमार। बेसिकली अगर हम बात करें रोहिंग्या की तो वो म्यांमार से बिलोंग करती है। कौन सी जगह से? रेखाइन वाली जगह से, ठीक है। यहाँ पर नीचे की साइड म्यांमार जो लिखा हुआ है उसके नीचे रेखाइन लिखा हुआ है, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। वहाँ पर ये रोहिंग्या कम्युनिटी रहती थी। हुआ क्या था बेसिकली, तो जब ये रोहिंग्या कम्युनिटी रहती थी यहाँ पर, तो वहाँ के मिलिट्री वगैरह के द्वारा इसे मारा गया खूब कम्युनिटी को, और ये सब कम्युनिटी इधर उधर भाग गई। खासकर बांग्लादेश में बहुत सारी कम्युनिटी आके रहने लगी। बांग्लादेश के बाद बहुत सारी कम्युनिटी इंडिया में जाकर रहने लगी। तो यहाँ पर इस तरीके से ये सारी की सारी स्प्लिट हो गई जब इनको मारा पीटा गया। तो उसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पर बहुत साल हो गए इस केस को, 2016 में ये पूरा का पूरा क्राइसिस देखने को मिला था। उसके बाद से आज तक ये लोग सेटल नहीं हो पाए, वापस नहीं जा पाए।
तो काफ़ी सारी जो है बांग्लादेश में रह रहे थे लोग, तो बांग्लादेश ने एक स्टेप उठाया है। बांग्लादेश ने क्या बोला कि जो रोहिंग्या रेफ्यूजीज़ जो कि कॉक्स बाज़ार में रह रहे थे उनके लिए एक आइलैंड दे दिया है और वो है भाषणचार। भाषणचार आइलैंड पे इन लोगों को शिफ्ट करा जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको कॉक्स बाज़ार दिखाता हूँ कि बांग्लादेश का कॉक्स बाज़ार यहाँ पर है, ठीक है। जो ज़्यादातर अभी रोहिंग्या कम्युनिटी है वो यहाँ पर रह रही है, तो यहाँ से शिफ्ट करके उनको भाषणचार के ऊपर लिया जा रहा है। ये एक आइलैंड है भाषणचार, आप लोग को यहाँ पर दिख रहा होगा। इसके ऊपर शिफ्ट करा जा रहा है कि ये लोग वहीं रहें तो बढ़िया है। एक आइलैंड उनको, उन लोगों को दिया जा रहा है बांग्लादेश के द्वारा, जो कि एक अच्छा स्टेप भी होने वाला है आने वाले टाइम में। नाउ अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाषणचार के बारे में, भाषणचार एक आइलैंड है, आइलैंड कम कह सकते हो, एक मड फ्लैट है, ठीक है, कीचड़ का फ्लैट है, ठीक है। और एक आप कह सकते हो and is vulnerable to going under water from tides and flooding, यानी कि अभी यहाँ पर देखो सिचुएशन ऐसी है, लेकिन कभी बारिश वगैरह हो, बाढ़ वाड़ आए तो बहुत ज़्यादा खतरा वहाँ पे देखने को मिल सकता है उस आइलैंड के ऊपर में। ज़्यादातर आइलैंड जो है वो डूब जाता है मानसून के टाइम पे, जब भी बारिश होती है तो वो जो आइलैंड है वो आधे से ज़्यादा डूब ही जाता है अंदर की साइड। ओके, और ये आइलैंड कहाँ पे लोकेटेड है? लोकेटेड है near the mouth of the river मेघना। मेघना रिवर के बिल्कुल मुंह पे लोकेटेड है, जहाँ से जो बे ऑफ बंगाल है, वो जो मेघना रिवर है वो बे, बे ऑफ बंगाल में गिरती है, वहाँ पर ये हमारा आइलैंड लोकेटेड है। भाषणचार इसका नाम है, याद रखना। भाषणचार अगेन यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, और इसको अगर आप नोट डाउन करना चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो। इस जगह पर इसकी लोकेशन है। अगेन हम लोग एक बार लोकेशन इसकी देख लेते हैं, ठीक है। ये बांग्लादेश हो गया, ये म्यांमार हो गया, और इसके बीच में कॉक्स बाज़ार हो गया, जहाँ पे ये अभी कम्युनिटी रहती है। कॉक्स बाज़ार में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही है इन लोगों को, क्योंकि वहाँ पे रह इस तरीके से रहें कि वहाँ पे बिल्कुल आपस में रहने की जगह नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा वहाँ पे आप कह सकते हो उस बाज़ार में भीड़ हो चुकी है इस रोहिंग्या कम्युनिटी की कि आपस में ये रह नहीं पा रहे हैं। तो उसी को देखते हुए यहाँ पर ये भाषणचार आइलैंड पर इनको शिफ्ट करा जा रहा है। ओके, नाउ आगे बढ़ेंगे और उसके बाद यहाँ पर ये वाला आर्टिकल हुआ समाप्त हमारा। उसके बाद आते हैं पेज नंबर थर्टीन के ऊपर। पेज नंबर थर्टीन पे हमारा ये वाला आर्टिकल आता है पार्लियामेंट के बारे में। अब इस पार्लियामेंट का जिक्र मैंने बहुत पहले कर रखा है, यानी कि अगर आप कल का कल का the Hindu newspaper analysis देखोगे, कल नहीं सॉरी परसों का, परसों का the Hindu newspaper analysis देखना, आज कितनी तारीख है, आज है तेरह, तो आपको देखना है ग्यारह तारीख का। ग्यारह तारीख का the Hindu newspaper analysis देखो, वहाँ पर मैंने डिस्कस किया है डिटेल में पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर, कि किस तरीके से पार्लियामेंट हमारा नया पार्लियामेंट बनने वाला है, उसमें क्या-क्या बदलाव आने वाले हैं एज़ कंपेयर टू दी जो आज के टाइम पे हमारा पार्लियामेंट है, और कितने बड़े-बड़े हॉल्स होने वाले हैं, कितना यहाँ पे कॉस्ट लगेगी। साथ ही साथ जो है मैं आपको कॉस्ट बता दूं तो कॉस्ट मेन है इसकी 971 करोड़ रुपीस लगाए जा रहे हैं इस पार्लियामेंट को बनाने के लिए। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें नई नई आने वाली हैं, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो हॉल्स हैं वो बहुत बड़े बड़े होने वाले हैं, जो सीट हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। और अगर ये कितने स्क्वायर किलोमीटर में बन रहा है वो है sixty four thousand five hundred square kilometre में इसको बनाया जा रहा है। राज्यसभा में और लोकसभा में यहाँ पे सीट की कैपेसिटी बताई गई। लोकसभा की जो सीट की कैपेसिटी है वहाँ पे बारह सौ बहत्तर सीट हैं, राज्यसभा में तीन सौ चौरासी सीट्स हैं। इस तरीके से यहाँ पे कैपेसिटी बताई जा रही है। तो इसके बारे में भी आप लोग आइडिया रख सकते हो, आने वाले टाइम पे आपके लिए काम आने वाला है। ना उसके बाद यहाँ पे ये वाला आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। चाइना और नेपाल ने मिलकर जो माउंट एवरेस्ट है उसकी हाइट को दोबारा डिक्लेयर कर दिया गया है, नई हाइट को डिक्लेयर करा है। और उसकी इसके ऊपर भी मैं एक पर्टिकुलर Video बना चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं बताता हूँ। देखो सिर्फ और सिर्फ याद रखना है, पहले इसकी हाइट हुआ करती थी eight eight four eight metres की, यहाँ पे माउंट एवरेस्ट की हाइट हुआ करती थी। नाउ इसकी जो अब न्यू हाइट है वो है eight eight four eight point eight six metres. ठीक है, eight eight four eight point eight six metres की इसकी नई हाइट को डिक्लेयर कर दिया है। किसने डिक्लेयर करा? चाइना और नेपाल ने साथ में मिलकर इसको डिक्लेयर करा है। ओके, ना उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर यह आर्टिकल है, जो बाइडन हैं उन्होंने अपने लिए एक आप कह सकते हो जो सेक्रेटरी हैं उनको किस किस कौन किसको चूज़ करा है, यानी किस पर्सनालिटी को चूज़ करा है जो कि सेक्रेटरी बनेगा यूएसए का, क्योंकि आप लोगों को मालूम है इलेक्शन हुए हैं, प्रेसिडेंट बदल चुके हैं। फिलहाल अभी के टाइम पे डोनाल्ड ट्रंप ही चल रहे हैं, बट जो है जनवरी ट्वेंटी तक यहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफिस में आ जाएंगे, जो बाइडन नए प्रेसिडेंट आ जाएंगे। तो उनके हिसाब से जो सेक्रेटरी होना चाहिए वो कौन होना चाहिए, बाइडन ने यहाँ पे उठाया है एक रिटायर्ड, एक यहाँ पे रिटायर्ड ऑफिसर हैं ये, ठीक है, रिटायर्ड ऑफिसर हैं जनरल लॉयड ऑस्टन, इनका नाम है जनरल लॉयड ऑस्टन। ये एक रिटायर्ड ऑफिसर थे, रिटायर्ड यहाँ पे जनरल थे, तो इनको उठाकर अब सेक्रेटरी बनाया जा रहा है, तो उसके बारे में बात करेंगे। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये जो पर्सनालिटी है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अफ्रीकन अमेरिकन पर्सनैलिटी है ये, ठीक है। अफ्रीकन अमेरिकन पर्सनैलिटी को यहाँ पर ये आगे लेकर आए रहे हैं जो बाइडन, तो नई नई चीज़ें अपनी तरफ से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, देखेंगे। और तो आपको अब नया नाम याद रखना है सेक्रेटरी के लिए, वो हैं हमारे ये लॉयड ऑस्टन। ओके, तो गाइज़ यहाँ पे इसी के साथ होता है हमारा the Hindu newspaper analysis पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा। मज़ा आएगा तो Video को लाइक ज़रूर करना, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आप कोई भी Video की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से ऐसे ही नेक्स्ट Video में। आज के लिए bye bye, have a nice day.